So hey guys, welcome back to my new जो है वीडियो। और मूल अधिकार मैं पढ़ा रही थी, हम जो है पीसीएस की तैयारी कर रहे थे और मैंने स्टार्ट किया था मूल अधिकार। मैंने शुरू से नहीं शुरू किया क्योंकि हमें वही पढ़ना है जो एग्ज़ाम में आता है। तो हमने प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि मूल अधिकार जो है उसमें संशोधन किया जा सकता है कि नहीं, और उसमें हमने जो है गोलकनाथ, केशवानंद भारती, मिनर्वा मिल्स और भी लोगों के वाद को देखा था। तो हमने ये देखा था कि मूल अधिकार में संशोधन किया जा सकता है, लेकिन जो उसका आधारभूत ढांचा है उसमें परिवर्तन नहीं किया जा सकता। और आज हम बात करेंगे आर्टिकल्स की, ठीक है। तो बेसिकली हम बारह तेरह आर्टिकल्स तो देखेंगे ही, लेकिन आज हम बेसिकली बात करेंगे समानता के अधिकार की, ठीक है। यानी कि चौदह से अठारह आर्टिकल को हम जो है आज बहुत अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों वही हम पढ़ेंगे जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए आज के वीडियो को बिना ही किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ी सी चीज़ें आपको ब्लर दिख रही होंगी, बट कोई नहीं, मैं बोल रही हूँ और आप सुनते जाइए। जितनी बार आप सुनेंगे ना तो ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम का यही तो है, आपकी दो चार इंद्रियां काम करें, समझ लो आपका काम हो गया। क्या है कि आप पढ़ते रहते हो पढ़ते रहते हो तो उतना ज़्यादा जो है मेमोराइज नहीं होता, लेकिन आप जब देखते भी हो और सुनते भी हो, यानी कि आपकी दो इंद्रियां काम कर रही हैं, तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ जाता है। तो चलिए फालतू की बात ना करते हुए सीधे टॉपिक पे आते हैं, मुद्दे पे आते हैं। तो मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको ये बताया था, थोड़ा सा रिवाइज करते हैं कि संविधान के भाग तीन में, ठीक है, ध्यान रखेंगे भाग भी पूछ लिया जाता है, तो संविधान के भाग तीन जिसमें मूल अधिकार का विस्तृत वर्णन किया गया है, जो कि अनुच्छेद बारह से शुरू होकर अनुच्छेद पैंतीस तक फैला हुआ है, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे अनुच्छेद बारह की। बारह में क्या है? बारह में है राज्य की परिभाषा, ठीक है। और ये जो परिभाषा दी गई है ना राज्य की, ये सिर्फ भाग तीन के लिए ही प्रयोजित है, ठीक है। बारह के अनुसार क्या है ये आप देख लीजिए, राज्य शब्द के अंतर्गत क्या क्या निकाय शामिल है। तो पहला शामिल है भारत की सरकार व संसद, दूसरा है सभी राज्यों की सरकारें व विधानमंडल, तीसरा है सभी स्थानीय प्राधिकारी और चौथा है अन्य प्राधिकारी। देखिए ये जो पहले दो दो हैं इनमें तो कोई भी संदेह नहीं है, ठीक है, लेकिन जो ये तीसरा और चौथा है इसमें कई लोगों को बहुत ही ज़्यादा संदेह रहता है, है ना। तो इसके जो है सटीक अर्थ को लेकर संशय हो सकता है सबको। तो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों के पास समय समय पर ऐसे, ऐसे कई मामले आते रहे हैं। तो बात करेंगे अगर हम स्थानीय प्राधिकारी का, ठीक है, इसका जब प्रश्न उठता है तो इसका अर्थ ये सभी व्यक्तियों से लिया जाता है। ध्यान रखेंगे, स्थानीय प्राधिकारी का मतलब क्या है, उन सभी व्यक्तियों से इसका अर्थ लिया जाता है जो कोई विधि बनाने या आदेश या नोटिफिकेशन यानी कि अधिसूचना जारी करने या लागू करवाने की शक्ति जिसे प्राप्त है। तो वो कौन है? वो है स्थानीय प्राधिकारी। आप समझ पा रहे हैं?
ऐसे व्यक्ति जिनके पास विधि बनाने, आदेश देने, अधिसूचना यानी कि लॉ, ऑर्डर, नोटिफिकेशन, ठीक है, जारी करवाने और लागू करवाने की शक्ति प्राप्त है। और जिस भी अधिकारी के पास ऐसी शक्ति प्राप्त है ना, वो राज्य की परिभाषा के अंतर्गत आता है। मैं कुछ जो है आपको एग्जाम्पल भी दे दूं, जैसे हो गया नगर पालिका, नगर निगम, ग्राम पंचायत, है ना, और जिला बोर्ड। और वहीं पे अगर मैं अब स्थानीय प्राधिकारी तो हो गए, अब ये अन्य प्राधिकारी क्या है भाई, ये भी समझ लीजिए, ये है अदर अथॉरिटीज, ठीक है। यानी कि अगर इसको आप सीधे सीधे अर्थों में समझने का प्रयास करें तो इस टॉपिक पे ही सबसे ज़्यादा विवाद बना हुआ है। तो सर्वोच्च न्यायालय ने विभिन्न मामलों की शब्दावली क्षेत्र को पर्याप्त विस्तार किया, ठीक है। यानी कि सामान्यतः जो है इसमें सरकारी निकाय नहीं माना जाता इसमें, ठीक है। निकाय फाइनेंशियल रूप से सरकार के नियंत्रण में है ये, और निकाय जो है, निकाय को राज्य से प्रभावी वित्तीय सहायता मिलती हो, ठीक, ध्यान रखेंगे। अच्छा चलिए, ये तो थी राज्य की परिभाषा और आर्टिकल 12। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आर्टिकल 13 यानी कि अन्य विधियों से मूल अधिकारों की सुरक्षा। तो इसमें दो चीजें पृथक्कृत की गई हैं आर्टिकल 13 के एक में, पृथक्करणीयता का सिद्धांत और ग्रहण और आच्छादन का सिद्धांत। देखिए 13 का जो एक है पृथक्करणीयता का सिद्धांत, तो इसके अनुसार यदि किसी अधिनियम का असंवैधानिक भाग ऐसा है जिससे अधिनियम के मूल उद्देश्य को समाप्त किए बिना अलग किया जा सकता है, तो मूल अधिनियम के इसी भाग को शून्य माना जाएगा। और दूसरा है ग्रहण या आच्छादन के सिद्धांत। देखिए ये सिद्धांत का सीधा सीधा संबंध तेरह एक में जो बताई गई बात है, यानी कि संविधान पूर्व विधि से। हालांकि मैं आपको बता दूं कि पिछले कुछ समय में ना सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो की गई कुछ व्याख्याएं हैं, इनकी परिधि का विस्तार जो है संविधान के पश्चात कई विधियों पर किया गया है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, संविधान लागू होने के पहले के सभी मामलों के लिए उनका प्रयोग वैध बना रहता है, यानी कि जिन मामलों पर मूल अधिकार लागू नहीं होते ना, वहां पे ग्रहण या आच्छादन यानी कि एक्लिप्स हट जाता है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। बेसिकली उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है ये, तो हम जो है आगे बढ़ जाते हैं। तो अब बात करेंगे तेरह के दो की। यदि राज्य कोई ऐसी विधि बनाता है जो भाग तीन में वर्णित मूल अधिकारों से असंगत है और वह विधि उस मात्रा तक शून्य होगी जिस मात्रा तक वह मूल अधिकारों का उल्लंघन करती है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि ये जो अनुच्छेद है इसका प्रभाव ये है कि संसद या फिर राज्यों के विधानमंडल यदि मूल अधिकारों को सीमित या नष्ट करने वाली कोई विधि बनाते हैं ना, तो सर्वोच्च और उच्च न्यायालय उस विधि को अवैध घोषित कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो मैंने जुडिशियल रिव्यू आपको बताया था, तो इसकी वास्तविक शक्ति न्यायपालिका को इसी अनुच्छेद से प्राप्त होती है, तेरह दो की, यानी कि ये जो है संविधानोत्तर विधियां हैं, ठीक है। अगला, तेरह का तीन, यानी कि इसमें बताया गया है विधि का अर्थ। मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं अगर, तो इसमें यह बताया गया है कि सभी अध्यादेश, यानी कि जो भी ऑर्डिनेंस होते हैं, जो भी आदेश ऑर्डर होते हैं, जो भी उपविधियां होती है, बायलॉज होते हैं, नियम होते हैं, विनिमय विनियम होते हैं, ठीक है, उपविधियां होती हैं, अधिसूचनाएं होती हैं, कस्टम्स होते हैं, प्रथाएं होती हैं, ये सभी तेरह के संदर्भ में विधि के अंतर्गत समाहित हैं, ठीक है। और विधि सिर्फ उन अधिनियम में शामिल नहीं है, बल्कि ऐसी कस्टम्स और यूजेस में भी शामिल हैं जिनमें कानून का बल है, यानी कि फोर्स ऑफ लॉ है, ठीक है। अगले तेरह का चार, मूल संविधान में ये नहीं था, ये जिसकी बात मैं बता रही थी कि इंदिरा गांधी की सरकार बनी थी, बेसिकली मुद्दा ये जो था कि मूल अधिकार में संशोधन किया जा सकता है नहीं, तो ये इंदिरा गांधी सरकार आई तो ये संशोधन किया था, चौबीसवां संविधान संशोधन 1971 में इसको जोड़ा गया। और इसका उद्देश्य बेसिकली 1967 में गोलकनाथ मामले के निर्णय के प्रभाव को समाप्त करना था, जो कि किसने किया था, केशवानंद भारती बनाम केरल राज, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं अपने सबसे गहरे मुद्दे पे, समानता का अधिकार। यहीं से समता का अधिकार। तो गाइस अभी प्रॉपर बोर्ड नहीं है, इसलिए आपको ऐसे एडजस्ट करना पड़ेगा। कुछ समय पश्चात जो है मैं बोर्ड के थ्रू भी पढ़ाऊंगी, अगर आप लोग रिक्वेस्ट करेंगे तो। तो अभी जो है आप ऐसे ही प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिए, समझना होता है ना, तो आप चाहे जैसे समझिए, बस समझ में आना चाहिए, है ना। तो समानता का अधिकार चालू करते हैं। देखिए भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद चौदह से अठारह, एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि समानता का अधिकार किस अनुच्छेद से किस अनुच्छेद तक है, ठीक है। तो चौदह से अठारह तक समानता का अधिकार है। एक बार मैं अगर रिवाइज करने की कोशिश करूं तो चौदह में है विधि के समक्ष समता और विधियों के समान संरक्षण। पंद्रह में है धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर डिस्क्रिमिनेशन का प्रोहिबिशन है, यानी कि प्रतिषेध है। अभी मैं पूरा एक्सप्लेन करूंगी आपको अच्छी तरीके से, ठीक है। सोलह में क्या है, लोक नियोजन, यानी कि पब्लिक एम्प्लॉयमेंट, यानी कि जो नौकरी मिलती है राज्य सरकार के थ्रू, है ना, के विषय में अवसर की समानता होगी। सत्रह सत्रह में क्या है, अस्पृश्यता का उन्मूलन, यानी कि एबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ठीक है। बहुत अच्छे से अभी एक्सप्लेन करूंगी मैं, अभी मैं आपको सिर्फ आर्टिकल्स बता रही हूँ क्योंकि सीधे सीधे मिलान के लिए पूछ लिया जाता है, है ना। तो ये आपको पूरे आर्टिकल्स याद होने चाहिए, इन सब के सब आर्टिकल्स भी हैं, ठीक है। आर्टिकल 18, तो इसमें है उपाधियों का अंत, यानी कि एबोलिशन ऑफ टाइटल्स, ठीक है। तो आइए इन सारे अनुच्छेदों को अब हम डिटेल करते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से समझने का प्रयास करते हैं। बार बार पढ़िए, दिन भर पढ़िए, है ना, बार बार सुनिए वीडियो को, बार बार पॉज करके पढ़िए, स्क्रीनशॉट लीजिए, जिस भी तरीके से आपको समझ में आए आप वैसे पढ़िए। तो चलिए आर्टिकल चौदह से शुरू करते हैं।
तो देखिए आर्टिकल 14 में क्या है, विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण। तो ये जो विधि के समक्ष समता है ये लिया गया है ब्रिटेन से। कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से। और कौन दिया है इसको? इसको दिए हैं ब्रिटेन के विधिवेत्ता प्रोफेसर डाइसी। इनका कथन वाचन भी पूछा जाता है। इन्होंने रूल ऑफ लॉ यानी कि विधि का शासन भी दिया है, ठीक है। तो बेसिकली इसमें कहने का मतलब ये है कि विधि का शासन के अर्थ से ऐसे शासन की प्रणाली है जो, जो भी विधि होगी, ठीक है, यानी कि विधि के समक्ष समता एक नकारात्मक अभिव्यक्ति है। मैं आपको बताऊं कैसे नकारात्मक है। इसका अर्थ ये हुआ कि कानून के सामने विभिन्न व्यक्तियों में से किसी प्रकार के विभेद नहीं किया जाएगा, यानी कि कुछ व्यक्तियों को अन्य व्यक्तियों की तुलना में किसी प्रकार का विशेषाधिकार नहीं दिया जाएगा, ठीक है। कोई व्यक्ति आर्थिक संसाधनों या फिर सामाजिक प्रतिष्ठा आदि दृष्टि से चाहे कितना भी ऊंचा हो, लेकिन वो कानून की दृष्टि से कानून व्यवस्था के ऊपर नहीं है। सामान्य न्यायालयों की अधिकारिता के भीतर ये सारे लोग आते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि जिसके पास ज़्यादा पैसा है उसके लिए अलग रूल्स हैं, जिसके पास कम पैसा है उसके लिए अलग रूल। कानून के लिए सब लोग एक समान हैं। अब आता है आर्टिकल 15, किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करना। ये 15 का एक है। मैं आपको बता दूं थोड़ा सा, जो आर्टिकल 15 है वो अनुच्छेद 14 में दिए गए समता के अधिकार को एक विशिष्ट क्षेत्र, एक ब्रॉड क्षेत्र जो है लागू करता है, ठीक है। यानी कि धर्म, रिलीजन, मूल वंश, रेसेस, जाति, कास्ट, लिंग, सेक्स, जन्म स्थान, प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर किसी भी विभेद यानी कि डिस्क्रिमिनेशन का प्रोहिबिशन है, यानी कि प्रतिषेध है। तो गौरतलब ये है कि जो 15 हो गया और 16 में दिए गए जो मूल अधिकार हैं सिर्फ भारतीय नागरिकों को उपलब्ध हैं, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। जो 14 है वो सभी नागरिकों को प्राप्त है, लेकिन जो 15 और 16 है वो मूल अधिकार सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही जो है मिला हुआ है, ठीक है। ध्यान रखेंगे, ये चीज़ बहुत अच्छी तरीके से ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो 15 के एक में मैंने बता ही दिया है कि राज्य जो है किसी भी व्यक्ति को उसके धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा? भेदभाव नहीं करेगा। और इस अनुच्छेद में ना केवल शब्द विशेष महत्व है इसमें, ठीक है। इसका अर्थ ये है कि विभेद को केवल जो है इन्हीं आधारों पे, यानी कि धर्म, मूलवंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर नहीं होगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, 15 का 2, इसमें क्या है, ये राज्य के साथ साथ प्राइवेट व्यक्तियों को भी आदेश देता है। क्या आदेश देता है ये देखिए, दुकानों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटलों, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में प्रवेश, या फिर दूसरा देखिए पूर्णतः या अंशतः राज्य निधि से पोषित या फिर साधारण जनता के प्रयोग के लिए समर्पित कुएं, तालाब, सार्वजनिक समागम के स्थान का उपयोग के संबंध में किसी भी व्यक्ति को निर्योग्यता के अधीन नहीं होगा। अच्छा, ये क्यों आया?
देखिए, पहले की कुरीतियाँ किसी से छुपी नहीं हैं। लो, लोग जो है, जो शूद्र होते थे, उनको जो है लोग सार्वजनिक भोजनालयों में प्रवेश से वर्जित किए थे, करते थे, मंदिरों में जाने के लिए नहीं आने देते थे ऊंची कास्ट के लोग। जो जो भोजनालय होते थे, ठीक है, दुकानें होती थी, उसमें इनका प्रवेश वर्जित था, तो ये लाया गया इसीलिए, ठीक है। अब देखिए, अब आया है आर्टिकल पंद्रह का तीन। पंद्रह का तीन क्या है भाई? इतना तो महत्व मिल गया। अब पंद्रह का तीन क्या है? ये है महिलाओं और बच्चों के लिए विशेष संरक्षण, ठीक है। क्यों क्यों इनको विशेष संरक्षण दिया गया भाई? देखिए, महिलाएं और बच्चे, उनके शारीरिक बनावट और सामाजिक स्थिति ऐसी होती है ना कि वे आसानी से डेप्रिवेशन के शिकार हो जाते हैं, ठीक है। यानी कि भारत संविधान के नीति निदेशक तत्व जो कि हम आगे देखेंगे, इसमें भी महिलाओं और बच्चों को कई विशेष प्रावधान दिए गए हैं, ठीक है। आर्टिकल बयालीस में मैं पढ़ पढ़ाऊंगी आपको, बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगी। लेकिन अभी आप देखिए कि जैसे मैं ही एक टीचर हूँ, मुझे मैटरनिटी लीव छः महीने की मिली। तो महिलाओं का ऐसा है ना बनावट, हाँ, कि बच्चे तो माँ ही जनती है ना, तो माँ को ही तो प्रसूति अवकाश चाहिए कि पिता को चाहिए। तो ये जो है आ, महिलाओं के लिए विशेष प्रसूति अवकाश है ना, और जो है हम लोगों को सीसीएल यानी कि चाइल्ड केयर लीव, चाइल्ड के केयर के लिए लीव भी मिलती है। लोग सोचते हैं कि महिलाओं को बहुत सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, लेकिन नहीं, जो महिलाएं करती हैं वो पुरुष कभी नहीं कर सकते हैं। महिलाएं बच्चे जनती हैं, महिलाएं बच्चों को पालती हैं, महिलाएं घर चलाती हैं। मैं तो बाहर का भी काम देखती हूँ, घर का भी काम देखती हूँ, तो भाई इतना तो मिलना चाहिए, है ना, इतना तो मिलना चाहिए, इतना हक है हमारा भाई, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल पंद्रह के चार, पंद्रह के चार क्या कहता है भाई, ये भी देख लीजिए। सामाजिक तथा शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए वर्गों या फिर अनुसूचित जातियां और एसटी यानी कि अनुसूचित जनजातियों की उन्नति के लिए विशेष प्रावधान। ये क्यों? अब आप देखिए, प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, ठीक है, जोड़ा गया। इसका कारण क्या था? इसका कारण ये था कि मद्रास राज्य बनाम चंपकम दोराई राजन, ये बिल्कुल ध्यान रखेंगे, इस मामला, ये जो मामला था ना उन्नीस सौ इक्यावन में, इसके निर्णय ने केंद्र सरकार को ऐसा करने के लिए प्रेरित किया। इस मामले में हुआ ये था कि मद्रास सरकार ने अपने एक आदेश के तहत क्या किया कि राज्य के मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज कॉलेजों में विभिन्न जातियों के समुदायों के विद्यार्थियों के लिए कुछ स्थानों का निश्चित अनुपात निर्धारित कर दिया। अब सरकार का क्या तर्क था? सरकार का तर्क ये था कि ये जो प्रावधान है अनुच्छेद छियालीस में वर्णित जो नीति निर्देशक तत्व है उसके अनुरूप है कि राज्य जो है जनता के कमजोर वर्गों के शिक्षा संबंधी हितों, सुरक्षा और अभिवृद्धि के लिए प्रयास करेगा। लेकिन उच्चतम न्यायालय के निर्णय में दिया गया जो आदेश था वो अवैध है। क्यों? क्योंकि इसमें सिर्फ धर्म और जाति के आधार पर वर्गीकरण किया गया है, ना कि विद्यार्थियों की योग्यता के आधार पर। और समानता का जो अधिकार है वो मूल अधिकार है, है ना, और राज्य के नीति निदेशक तत्वों के मूल अधिकार प्रभावी नहीं होंगे। तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। और ये जो अनुच्छेद है पंद्रह का चार, ये उल्लंघन नहीं माना जाएगा, ठीक है, ध्यान रखेंगे। पंद्रह का पाँच, एस सी, एस टी एवं ओबीसी के दाखिले में आरक्षण। ये, ये जो है आरक्षण का मुद्दा जो है मैं एक दिन बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाऊंगी आपको आज, लेकिन हम समानता का अधिकार देखते हैं तो हम उसी पे फोकस्ड रहेंगे, है ना। तो पंद्रह के पाँच में क्या है, S C, S T, O B C यानी कि अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के दाखिले में आरक्षण। तो तिरानवेवा संविधान संशोधन ध्यान रखेंगे, तिरानवेवा संविधान संशोधन अधिनियम दो हज़ार पाँच स्थापित किया गया और इसे प्रभाव देने के लिए संसद ने दो हज़ार छह में एक अधि, जो है अधिनियम भी पारित किया, यानी कि सेंट्रल एजुकेशन इंस्टीट्यूशन यानी कि रिजर्वेशन इन एडमिशन के नाम से जिसे जाना जाता है। और राज्य को ये अधिकार देता है कि अल्पसंख्यक वर्गों यानी कि माइनॉरिटीज की शिक्षा संस्थाओं को छोड़कर अन्य सभी सरकारी और निजी संस्थाओं में, चाहे वे सहायता प्राप्त हो या नहीं हो, अनुसूचित जातियों और जनजातियों या अन्य पिछड़े वर्गों को दाखिले में आरक्षण दे सकता है। और देखिए मिल भी रहा है आज, है ना। तो अनुच्छेद पंद्रह और अनुच्छेद उन्नीस एक का छा की कोई बात राज्य को ऐसा करने से नहीं रोकेगी। आगे पंद्रह का छह, आर्थिक रूप से पिछड़े नागरिकों के लिए विशेष उपबंध। तो ये इसमें जो है विशेष उपबंध किया गया है। आगे बढ़ते हैं, अब आर्टिकल सोलह आता है। सोलह में क्या है, लोक नियोजन में अवसर की समानता। क्या है, लोक नियोजन में अवसर की समानता, ठीक है। तो यानी कि राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन यानी कि एम्प्लॉयमेंट और अपॉइंटमेंट जो है, ठीक है, नियोजन और नियुक्ति जो है, इससे संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की समानता रहेगी। तो बेसिकली जो सोलह का एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः है, इसी को डिस्क्राइब किया गया है। लेकिन हम जो है, हमने एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमने पढ़ना है, तो हम जो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमारा अगला आर्टिकल है आर्टिकल सेवनटीन, यानी कि अस्पृश्यता का अंत, यानी कि एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ठीक है। तो देखिए जो अनुच्छेद सत्रह है ये समानता के अधिकार को एक विशेष क्षेत्र लागू करता है, ठीक है। यानी कि इसके माध्यम से जो हिंदू समाज में बहुत समय से चली आ रही कुप्र-, कुरीति ही कह सकते हैं, अस्पृश्यता यानी कि अटच, अनटचेबिलिटी। आप सभी जानते हैं कि जो नीची जाति के लोग, आज भी मैं गाँव जाती हूँ तो देखती हूँ, मैं गांव जाती हूँ तो देखती हूँ कि जो आ, मैं, मैं बोलना नहीं चाहती, लेकिन मैं आ, अगर आपको समझाना है तो मुझे बताना ही पड़ेगा। जो नीच जाति के लोग होते हैं, जो लेबर का काम करते हैं, जो रोज़ बेचारे कमाते हैं, क्या उनके घर में दाल चावल नहीं बनता? क्या उनके घर में सब्जी रोटी नहीं बनती? लोग उनको छूना नहीं पसंद करते। मैं तो ये देखती हूँ कि लोग उनसे आटा पिसवा लेंगे, लोग उनसे सामान मंगवा लेंगे, लोग उनसे पानी भरवा लेंगे, है ना, लेकिन उन्हें कुछ चीज़ छूने नहीं देंगे। भाई कर तो वही काम रहे हैं। तो इतनी ज़्यादा कुरीति आज भी ये मूल अधिकार भरे बन गया है, लेकिन मैं नहीं समझती हूँ कि इस मूल अधिकार को पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट किया गया है।
क्योंकि आज भी ये कुरीति जो है व्यापक रूप से फैली हुई है, है ना। अगर हम उन्हें खाना खिलाते हैं तो क्या करते हैं वो कि थाली पूरा धोएंगे तभी हमारे घर में प्रवेश होगा, लेकिन ये चीज़ गलत है, ये चीज़ गलत है। और हम पढ़े लो, लिखे लोग ही इसको अगर ख़त्म नहीं करेंगे ना तो ये कभी जड़ से ख़त्म नहीं होने वाला है। तो हम आप ही इसे मिलकर ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। तो अस्पृश्यता का अंत किया जाता है इस अनुच्छेद के थ्रू, ठीक है। और आर्टिकल 17 जो है इसके साथ पढ़े जाने पर अनुच्छेद 35 जो कि संसद को ये शक्ति देता है कि अस्पृश्यता के आचरण हेतु दंड निर्धारित करे, तो ये हुआ भी है। अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 का निर्माण किया गया, इसमें संशोधन भी किया गया 1976 में, ठीक है। फिर जो है 1989 में तो जो है ये अस्पृश्यता शब्द का निश्चित अर्थ ना तो संविधान में दिया गया है, ना ही 1955 के अधिनियम में और ना ही 1976 के संशोधन में। और ऐसा मानकर चला गया है कि अस्पृश्यता का अर्थ जो है सर्वविदित है, यानी कि सभी लोग इसका अर्थ समझते हैं, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अभी 1955 का अधिनियम जो है वो है क्या? किसी व्यक्ति को, ध्यान रखेंगे, किसी व्यक्ति को किसी शिक्षा संस्था, अस्पताल जैसी सामाजिक संस्था में प्रवेश से रोकना नहीं है। सार्वजनिक पूजा स्थल में प्रवेश करने या प्रार्थना करने से रोकना नहीं है। दुकान, भोजनालय और सार्वजनिक मनोरंजन के क्षेत्र में रोकना नहीं है, ठीक है, ये चीज़ है। आगे बढ़ते हैं, मैं अगर इस पे बोलने लग जाऊँ ना तो मैं दो दिन लगातार बोल सकती हूँ, तो आगे बढ़ते हैं। आर्टिकल 18 यानी कि उपाधियों का अंत, एबोलिशन ऑफ टाइटल। आप सभी को पता है कि जो ये टाइटल है यानी कि उपाधि है जो किसी व्यक्ति के नाम के साथ जुड़ी होती है और उसे जनसाधारण की तुलना में विशिष्ट सिद्ध करती है। अब इंग्लैंड को देखिए, इंग्लैंड जैसे देशों में पहले आपने देखा लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड लिटन, है ना, तो lord, duke, knight, earl, baron, इन सब की उपाधियां चलती थी। हमारे भारत में भी चलती थी स्वतंत्रता से पहले, सर, हिज हाइनेस, राय बहादुर, राय साहब, राजा, दीवान बहादुर, ये सब उपाधियां चलती थी। तो ऐसी उपाधियां आमतौर पर हेरिडिटरी यानी कि वंशानुगत होती थी और समाज में क्या करती थी, विषमता पैदा करती थी। अब चूंकि अंग्रेज ने उन इन उपाधियों का मनमाना उपयोग किया और भारत में फूट डालो शासन करो की नीति अपनाई थी उन्होंने, है ना। तो आप ये देखो कि स्वतंत्रता के कुछ वर्षों पश्चात उन्नीस सौ चौवन में भारत सरकार ने मात्र चार चार, ठीक है, ध्यान रखेंगे, भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री, इन चारों के अलावा कोई भी जो है उपाधि नहीं देना है अब, ठीक है, ध्यान रखेंगे, है ना। तो ये ये यानी कि कहने का मतलब ये है कि उपाधियों का अंत होना है, ठीक।
तो ये रहा समानता का अधिकार। आई होप आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर कुछ भी डाउट है गाइस तो आपका कमेंट बॉक्स खुला हुआ है और प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है आपसे कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, फैला दो इतना और तैयारी ऐसा करो, इतनी शांति से करो कि सफलता आपकी शोर मचाए, है ना। तो नए जोश के साथ आप जो है पढ़ो। अभी हमारे पास एक साल का समय है तो हम अच्छी तरीके से पढ़ेंगे ताकि हमारा अच्छी तरीके से एग्जाम क्रैक हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you.